फ्रेंड्स गुड इवनिंग तो इस वीडियो में आप लोग को बताएँगे कि Graduation कंप्लीट हो जाने के बाद जिनका भी Graduation कंप्लीट हो गया, उनको क्या करना चाहिए, आगे कौन सा कोर्स करना चाहिए ताकि उन लोग को जल्दी से जल्दी जॉब मिल पाए और अच्छा हो। तो जिनका भी Graduation कंप्लीट हो गया होगा, थोड़ा भी इंटरेस्ट है कि आगे क्या करना चाहिए तो ये वीडियो अच्छे से देखिएगा, आप लोग को समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है PG, B.ED और D.led, इनमें से क्या करना है इसके बारे में बताएँगे, कौन सही है, क्या PG करने से क्या क्या फ़ायदा हो गया उनके बारे में बताएँगे। साथ ही आप लोग को B.ED करने के फ़ायदे हो क्या है, उनसे क्या मिलेगा आप लोग को वो बताएँगे। D.led करने के फ़ायदे क्या हैं वो भी बताएँगे। साथ ही आप लोग यदि ये सभी कुछ नहीं करना चाहते हैं, सिर्फ जनरल कंपटीशन की तैयारी करना चाहिए चाहते हैं, तो किनको जनरल कंपटीशन की तैयारी करना चाहिए वो भी बताएँगे इस वीडियो में। तो आप लोग अच्छे से ध्यान से सुनिएगा तो आप लोग को समझ में आ जाएगा कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन हम यही ले लेते हैं कि जनरल कंपटीशन की तैयारी किसको करना चाहिए। इन यहाँ पे देखिए अभी दो कैटेगरी हैं, आप एक बॉयज़ हैं एक गर्ल्स हैं। अभी जिनको घर में टाइम नहीं मिल रहा है, थोड़ा भी टाइम नहीं दे रहा है कि आप ज़्यादा टाइम नहीं देंगे, तो वो जनरल कंपटीशन की तैयारी कर सकते हैं। लेकिन उसमें एक शर्त है कि आपका चार सब्जेक्ट अच्छा होना चाहिए, इंटरेस्ट होना चाहिए, मैथ, रीजनिंग, जीके और एक इंग्लिश या हिंदी, ये चार सब्जेक्ट में इंटरेस्ट होना चाहिए। ये तीन तो आप किसी तरह कर लेंगे, रीजनिंग, जीके और इंग्लिश, लेकिन मैथ में इंटरेस्ट होना ही चाहिए। बहुत सारा गर्ल्स कैंडिडेट रहता है, आप लोग माइंड नहीं कीजिएगा, तो उनको थोड़ा मैथ्स का प्रॉब्लम रहता है, तो वो लोग जनरल कंपटीशन की तैयारी जैसे रेलवे हो गया, एसएससी हो गया, ये सब करने में बहुत प्रॉब्लम होगा, क्योंकि ऑलरेडी जिनको मैथ बेसिक अच्छे से बचपन से आ रहा होगा वो तो आपसे आगे निकल जाएगा। इसलिए टाइम वेस्ट करने से अच्छा है कि आप दूसरे चीज़ का तैयारी करें। बाकी बॉयज़ लोग हैं जिनको कि B.ED बी D.led वगैरह नहीं करना, ज़्यादा टाइम नहीं मिल रहा है, तो उनके लिए है जैसे स्टेट पुलिस हो गया, एसएससी हो गया, रेलवे हो गया, ये सभी के लिए तो आपको जनरल कंपटीशन बहुत मन से करना चाहिए। एक साल में कंपटीशन में आ जाएंगे। आपको मैथ, रीजनिंग, जीके ये तीन सब्जेक्ट बहुत अच्छे से पढ़ना चाहिए, जिससे भी पढ़ें लेकिन आप पढ़ें, बार बार प्रैक्टिस करें बहुत ज़्यादा। एक साल तक आप अपने आप को क्या बोलते हैं क्वारंटाइन कर लीजिए, फिर एक साल के बाद देखिए आपका इम्प्रूवमेंट कितना बहुत आगे हो जाएंगे। इसलिए आप लोग मन से तैयारी कीजिए तो जनरल कंपटीशन भी अच्छा है। बाकी आप जो आगे B.ED या PG या D.led करना चाहते हैं उनके लिए देखिए। अब देखिए PG किनको करना चाहिए। देखिए जिनको टीचर बनना है या आगे भविष्य में प्रोफेसर बनना है, जिनके पास टाइम है, थोड़ा सा अच्छा जॉब लेना है बिहार में, स्टेट जॉब ही लेना है या तो फिर सेंट्रल गवर्नमेंट का केंद्रीय विद्यालय वगैरह में पढ़ाने का इंटरेस्ट है, तो आपको PG करना ही चाहिए। क्योंकि PG करने से क्या होगा, आप टीजीटी और पीजीटी टीचर जो होता है नाइन टेंथ और एलेवन ट्वेल्थ, इसके लिए एलिजिबल हो पाएंगे। साथ ही PG के बाद आप और भी कोर्स कर लेंगे, जैसे जॉब करते हुए भी, तो आप फिर प्रोफेसर भी बन सकते हैं, पीएचडी भी कर सकते हैं। तो इसलिए PG करना चाहिए आप लोगों को। बाकी PG कब करें, B.ED के बाद करें या B.ED के पहले करें, तो देखिए PG आप ना B.ED के बाद कीजिए, B.ED या D.led कीजिए, उसके बाद PG कीजिए। इससे ये फ़ायदा होगा कि जैसे प्राइमरी टीचर जो आता है वन टू फाइव, वन टू फाइव में तब तक आप जब तक कि PG नहीं कंप्लीट हो जाएगा तब तक आप वन टू फाइव, क्योंकि ग्रेजुएशन लेवल ही होता है one to five teacher, primary teacher के लिए, तो इसमें आप फॉर्म फिल कर सकते हैं और इसमें जॉब लग गई तो आप आगे भी PG करते हुए भी कर लेंगे। लेकिन एक और शर्त है कि PG अभी जैसे कि के के फाटक हम लोग का शिक्षा का शिक्षा विभाग का अपर मुख्य सचिव हैं, तो ये अभी पूरा एक्शन में चल रहे हैं कि सभी को 75 परसेंट क्लास करना कंपलसरी कर दिया है, तो जिससे कि बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रहा है क्योंकि क्लास कर पाना मुश्किल होता है गर्ल्स कैंडिडेट के लिए, मेनली बॉयज़ को भी मुश्किल होता है क्योंकि घर से ज़्यादा दूर होती है कॉलेज और उतना टाइम देने के बाद इधर कंपटीशन का तैयारी नहीं होगा। इसलिए PG आप इग्नू से कर सकते हैं, इग्नू एक यूनिवर्सिटी होता है इग्नू इंदिरा गांधी का, तो इससे आप कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप सभी काम कर सकते हैं, इसमें सिर्फ एग्जाम देना जाके देना होता है और जो सर्टिफिकेट का वैलिडिटी होता है इक्वल होता है, कोई आपको इसमें डिफरेंस नहीं होता है, ना कि आप जो रेगुलर से PG किया और जो इग्नू से PG किया कोई भी डिफरेंस नहीं होता है। इग्नू से PG कर कर के ग्रेजुएशन कर कर के लोग I S I P S भी बने हैं। इसलिए जिनको क्लास करने का टाइम नहीं है, जिनके पास टाइम है वो तो रेगुलर कर सकते हैं, तो वो इग्नू से PG कीजिएगा, बाकी आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, आप खुद भी पता कर सकते हैं इस चीज़ को। अब देखिए B.ED करने के क्या फ़ायदे हैं, तो B.ED करने से पहले तो आप प्राइमरी का भी टीचर बन सकते थे, नाइन टेंथ का ये माध्यमिक का भी बन सकते थे, six to eight, nine to ten और एलेवन ट्वेल्थ ये पीजीटी, ये सभी टीचर बन सकते थे। लेकिन अभी कुछ दिन पहले ही सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दे दिया कि B.ED वाले को आप प्राइमरी टीचर में अलाउ नहीं करेगा, क्योंकि D.led जो कोर्स होता है वो सिर्फ प्राइमरी टीचर के लिए अप्लाई कर सकता है, इसलिए उसका हक मारा जा रहा था, इसलिए B.ED वाले को रोक दिया गया है। तो आप B.ED करेंगे तो सिक्स से लेके आप ट्वेल्थ तक टीचर बन पाएंगे, प्राइमरी नहीं बन पाएंगे। इसलिए यदि आपको प्राइमरी ही टीचर बनना है तो आप D.led करें, B.ED ना करें। और B.ED करने से आपको ये फ़ायदा होगा, जैसे जैसे आप अपर जाएंगे, जैसे प्राइमरी में थोड़ा ज़्यादा कंपटीशन है, सिक्स टू एट में प्राइमरी से थोड़ा कम है, नाइन टेन में इससे भी थोड़ा कम है, एलेवन ट्वेल्थ में और भी कम है, क्योंकि बिहार की इतनी सारी गर्ल्स अभी PG कंप्लीट नहीं करी है, B.ED कंप्लीट नहीं की है, तो एलेवन ट्वेल्थ तक ऐसा हो जाता है कि जो भी एग्जाम दिया थोड़ा क्वालिफाई भी कर गया गर्ल्स, सभी का जॉब हो जाता है टीचर्स में। इसलिए आप जितना ज़्यादा ऊपर जाएंगे क्लासेस में उतना कम कंपटीशन का फेस करना होगा, जितना नीचे आप जाएंगे उतना ज़्यादा कंपटीशन का फेस करना होगा। जैसे प्राइमरी टीचर में थोड़ा ज़्यादा होता है क्योंकि इसमें सी सी टेट वगैरह पूरे देश से बैठ जाते हैं, लेकिन इधर में क्या होता है सिर्फ स्टेट वाला ही बैठते हैं एग्जाम एग्जाम में, तो आप लोग को फ़ायदा होता है। बाकी यदि आप B.ED नहीं कर पाते हैं, क्योंकि क्योंकि B.ED के साथ आपको PG भी करना होगा, तब जाके आप टीचर बन पाएंगे नाइन टेंथ और एलेवन ट्वेल्थ का। सिक्स टू एट तो आप ग्रेजुएशन लेवल पे भी बन जाएंगे, तो प्राइमरी टीचर ही बनना है तो आपको उसके लिए D.led करना होगा। D.led करेंगे तो ग्रेजु PG ना भी करेंगे तब भी आप प्राइमरी के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। यदि आपको सिर्फ प्राइमरी टीचर बनना है, जल्दी में बनना है, तो आप D.led कर सकते हैं और ग्रेजुएशन लेवल पे ही बन जाएंगे। लेकिन जब D.led में भी टाइम लगेगा और B.ED में भी टाइम लगेगा, फिर D.led क्यों करना, B.ED ही करना।
इसलिए हमारे समझ से लास्ट कंक्लूजन ये निकलता है कि आपको अभी B.ED करना चाहिए और फिर PG करना चाहिए, PG इग्नू से करना चाहिए, जिससे कि आप कंपटीशन में भी, साथ ही B.ED में एडमिशन करा के सिर्फ B.ED ही ना करें और हंसते खेलते टाइम नहीं निकालें, आपको साथ में कंपटीशन की भी तैयारी करना चाहिए। जैसे हल्का फुल्का आपको ज़्यादा नहीं, मैथ्स, रीजनिंग और जीके जीएस पढ़ना पड़ेगा। साथ ही अभी बीपीएससी जो एग्ज़ाम करा रही है टीचर्स का, उसका प्रीवियस ईयर पेपर अभी अवेलेबल हो गया है, सभी के पास है, तो वो आप सॉल्व करते रहें, आप डेफिनेटली एक दिन टीचर्स बन जाएंगे। और बिहार में टीचर्स की जॉब बहुत ही आरामदायक होता है। बिहार में क्या देश भर में भी कहीं भी टीचर्स का रिस्पेक्टफुल प्लस आरामदायक प्लस छुट्टियों से भरमार होती है, इसलिए आप इस पर ट्राई कर सकते हैं। बाकी जिनको ये सब कुछ भी नहीं करना है उनको बस जनरल कंपटीशन का तैयारी कीजिए। इसमें बहुत सारे फॉर्म आते हैं, भले वैकेंसी कम होते जा रही है, इसमें बहुत पेशेंस रखना पड़ेगा आपको, पाँच साल लग भी लग सकता है, छः साल भी लग सकता है, नो डाउट कोई कोई एक साल में भी निकाल सकता है, लेकिन ये संभावना हम बता रहे हैं ऐसे हो सकता है। इसलिए आप लोग अपना माइंड का यूज करते हुए अभी से आप लोग काम करना स्टार्ट कर दीजिए। लेकिन मेहनत सब में करना पड़ेगा, जनरल कंपटीशन में थोड़ा बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, टीचर्स में थोड़ा कम करना पड़ेगा, वहीं पीजीटी टीजीटी जो नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ होता है उसमें थोड़ा और कम करना पड़ेगा। इसी तरह से आप लोग डिसाइड कर लीजिए कि आपको क्या करना है। बाकी और भी कोई क्वारी होगा तो कमेंट कीजिएगा। बाकी पसंद आने पर लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।